प्रियांका कंधी ने कहा है कि महगाई और बेरोजगारी प्रमुख मुद्दा है और चुनाव में इंडिया गडबंधन ही जितने वाला है प्रियंका क्या मुद्धे हावी है बोट किसको डाला यह एक पूछूंगे बार राविया मुद्धे क्या हावी है शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली ने दावा किया है कि इंडिया गडबंधन के पक्ष में एक तरफा माहौल है इंडिया गडबंधन के पक्ष में एक तरफा बहुत बड़े पैमाने पे लोग समर्थन दे रहे हैं माननी रास्टी अध्य चकलेश यादोजी को इंडिया पुर्वान चल अभी तो हम इसमें पूरा जीतेंगे ही जो सात्वा चरण आएगा आप देखिएगा कि उसका समापन हमारे पक्ष में हो करके और चुनाओ का समापन हो कर रहा है कि अमेठी राइबरेली में भी बड़ इच्छी पोजिशन है वारी अब भीया वो क्या कह र लोग तंत्रिक देश होने पर हम सबको गर्भ है और इसलिए मैं चाहता हूं कि लोग तंत्र की मजबूती के लिए विक्सित भारत के लिए हर देशवासी अपने मत का प्रियोग करें धन्यवाद सुल्तानफूर सदर सीट से बीजेपी की विधायक विनोध सिंग ने मेंका गांधी की जीत का दावा किया है मेंका जी की जीत को लेकर कितना अस्वस्थ हैं आप इस सीट से मुकाबला है एक तरफ इंडिया गट बंधन के प्रत्यासी राम भोल निशाद है अरे भाई अब आप इसा सवाल करें जिसका सवाल जिसका जवाब आपको मालूम हो सवार हम से कहें करते हैं मार्जिन की अगर बात की जाए तो क्या रहेगा पिछली बार 14,500 के आसपास था तो आप नाप देहें आप बताए दियां कितना है ने कितना उमीद है क्योंकि जिस तरह से लगातार वो छेत्र में बनी रही है लोगों के इनका वही प्लस पॉइंट है चुनाव को लेकर सुल्तानपुर से बिजेपी की प्रित्याशी में इनका गांधी ने क्या कहा है वो भी आपको दिखाते है एक निर जाप को लेकर चैनल लाइंगे पेषिए आप जड़े अपक्ष में रहेंगे बीज़ भीज़ी और आपके किया बीटी दे जाप जो जुनाब चल रहे है आपके पक्ष में होगा और बीज़पी के पक्ष में होगा सरूर सरूर कितने पार आप लोग करने वाले बेटर मुझे नहीं महलूम है जोची नहीं हूँ यारोगरे छोड़े से ब्रेक के लिए जोड़ा उटे हैं कुछ और करने के साथ